हेलो फ्रेंड्स, kanchan ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे गणेश जी का प्रिय मोदक, जिसे आप 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इस मोदक को हम पनीर से बनाएंगे और बिना सांचे के बनाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। सिर्फ 10 से 15 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाते हैं। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आप मोदक की झटपट कोई रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये। तो आइए इस मोदक को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर पनीर लेना है। हमने दूध को फाड़ कर उसका छेना बनाकर ले लिया है। आप यहाँ पर पनीर ले सकते हैं, दोनों में से आपको जो मिल जाए आप ले सकते हैं। पनीर अगर आप लोगे तो थोड़ा सा टाइम बच जाएगा, क्योंकि दूध फाड़ने में थोड़ा सा टाइम चला जाता है। तो इसे हम जार में डाल देंगे। सारे ही छेने को हमें जार में डाल देना है। और अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर इसे हमें अच्छे से पीस लेना है। पीसने से बिल्कुल स्मूथ हो जाता है। ये देखिए हमने इसे पीस लिया है और ये बिल्कुल चिकना, ये देखिए बिल्कुल मक्खन जैसे सॉफ्ट हो गया है। तो इसी तरह से आपको इसे पीस लेना है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे हम साइड में कर देंगे और इसी जार में हम डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पर आप चाहो तो चीनी को पीस कर ले सकते हो या फिर आप चीनी को साबुत भी ऐड कर सकते हो। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। और यहाँ पर हमने 3 इलायची लिया, इसमें डालकर इसका पाउडर बना लेंगे। चीनी हम इसलिए पीस रहे हैं ताकि इलायची का पाउडर साथ में बन जाएगा। ये देखिए, तो इसीलिए हमने चीनी को पीस लिया है। अब इसे हम साइड में कर देंगे और अब हम मोदक बनाना शुरू करते हैं। तो हमने गैस का फ्लेम ऑन करके इस पर कढ़ाई चढ़ा दिया है। इसमें हम 1 चम्मच देसी घी डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। तो घी यहाँ पर मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम सबसे पहले पनीर डालेंगे जो हमने पीस करके रखा है और इसे अच्छे से पका लेंगे 1 से 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही, या फिर जब तक पनीर थोड़ा सा लिक्विड जैसा ना हो जाए तब तक आपको इसे पका लेना है। मतलब पनीर अभी थिक दिख रही है और 2 मिनट तक पकाने के बाद कुछ ऐसे दिखने लगेगी। ये देखिए थोड़ी सी गीली गीली सी हो गई है। तो अब हम यहीं पर ऐड करेंगे चीनी जो हमने पीस करके रखा है और हमने इसमें इलायची भी डाला है, तो खुशबू और टेस्ट दोनों ही बढ़ जाता है। और थोड़ा सा हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। आप चाहो तो यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको पसंद है तो।
मिल्क पाउडर हमने पनीर का चौथा हिस्सा लिया, यानी कि अगर आपने चार कप पनीर लिया है तो एक कप आपको मिल्क पाउडर ले लेना है और इसे हम पका लेंगे। चीनी के मेल्ट होते ही ये जो है कि थोड़ा सा और भी पतला हो गया है, ये देखिए इस तरह से। तो अब हम इसे अच्छे से पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट में ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। टाइम थोड़ा से कम ज़्यादा लग सकता है, अगर आप थोड़ा ज़्यादा बनाओगे तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा और कम बनाओगे तो टाइम कम लगेगा। तो इसे कढ़ाई छोड़ने तक आपको पका लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से, तो बिल्कुल कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो अब इस इसका जो मिक्सचर है इसे हम थोड़ा सा निकाल लेंगे। ये देखिए इसे हम मोदक के अंदर स्टफिंग करेंगे, तो इसे हम बाहर रख देंगे। और अब इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर को हमने पानी में घोल लिया था, इसको डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर केसर भी ऐड कर सकते हो कलर की जगह, या फिर आप बिना कलर के भी इसे बना सकते हो। तो फिर से इसे पका लेंगे, क्योंकि पानी थोड़ा सा इसमें था तो ये थोड़ा सा लिक्विड सा हो गया है, तो इसे हमने फिर से पका लिया है। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसे हम फैला देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर मिक्सचर जो है वो ठंडा हो गया है, ये देखिए, और थोड़ा सा ये थिक भी हो गया है। तो अब इसे साइड में कर देना है। और इसके बाद हमने जो वाइट वाला मिक्सचर निकाला था बिना कलर के, यहाँ पर हम थोड़ा सा नारियल का बुरादा ऐड करेंगे, एक से दो चम्मच। ये देखिए बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे ऐसे ही बना सकते हो या फिर आपको नहीं पसंद है तो इसे स्किप कर सकते हो। और यहाँ पर ये कलर वाला जो मिक्सचर है ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब इसको हाथ से हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे, इससे जो है मिक्सचर बिल्कुल चिकना हो जाएगा। ये देखिए हल्का सा इसे हाथ से मैश करेंगे बस कुछ सेकंड के लिए, तो ये बिल्कुल चिकना सा हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। तो ये मोदक बनाने के लिए मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब आपको मोदक जो है छोटा बड़ा जितना बनाना हो जिस भी साइज़ का, इस तरह से आप तोड़ कर रख लीजिए। ये देखिए ऐसे हम सारे लोई को तोड़कर रख लेंगे, मतलब जितना बड़ा मोदक बनाना है उतना बड़ा हम इसे तोड़कर अलग कर लेंगे। और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा ऐसे राउंड शेप देंगे। ये देखिए कितना ये चिकना, कितना स्मूथ है। तो इस तरह से आपको बना लेना है। इसके बाद जो वाइट वाला मिक्सचर था इसके हमने ऐसे छोटे छोटे बॉल्स बना लिए हैं। तो इसको हम इसके अंदर ऐसे रख देंगे और इसे चारों साइड से कवर करेंगे। ये देखिए इस तरह से हाथों से दबाते हुए थोड़ा सा हम ऐसे घुमाते रहेंगे, हल्के हाथों से आपको दबाना है।
और ये बहुत ही अच्छा मोदक हमारा बिना सांचे के बनकर तैयार हो गया है। आप चाहो तो इसे ऐसे ही बना सकते हो या फिर आप चाहो तो इसमें थोड़ी सी डिज़ाइन बना सकते हो। जो सांचे से बनती है उसी डिज़ाइन को आप इस तरह से चम्मच की हेल्प से बना सकते हो। इस तरह से आपके पास प्लास्टिक का चम्मच नहीं है तो आपके पास अगर टूथपिक है तो आप उससे भी बना सकते हो। ये देखिए, ऐसे हम मोदक को घुमाते जाएंगे और इस तरह से टूथपिक से डिज़ाइन बनाते जाएंगे। आप एक बार बनाओगे तो थोड़ा सा कम बनेगा और जब दूसरी बार बनाओगे, मतलब दूसरा मोदक जब बनाओगे तो बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। ये देखिए, मैं भी इसे पहली बार ही बना रही हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा ये डिज़ाइन कम बन रहा है। अब दूसरी बार बनाऊंगी तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। मैं आपको इस तरह से बनाकर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर एक मोदक जो है बिल्कुल अच्छे से बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो बिना सांचे के आप इस तरह से मोदक बनाकर तैयार कर सकते हो। अब इसे हम प्लेट में रख लेंगे। ये मोदक बहुत ही अच्छा लगता है, जितना अच्छा देखने में लगता है उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी ये खाने में लगता है। तो दूसरा मोदक भी हम इसी तरह से बना लेंगे। पहले हाथ में लेकर थोड़ा सा इसे राउंड शेप देंगे और इसके बाद इसे दबाकर चपटा करेंगे। इस तरह से स्टफिंग भरने के लिए हमें इस तरह से बड़ा कर लेना है हल्का से। और इसके बाद जो हमने वाइट मिक्सचर का बॉल बनाया है उसे इसके अंदर ऐसे भर देना है और इसे हम चारों साइड से कवर कर देंगे और इसे मोदक का शेप देते जाना। आप चाहो तो इसे ऐसे ही रख सकते हो, बिना डिज़ाइन के प्लेन ही अच्छा लगता है ये। तो ये देखिए, मैं फिर से ये डिज़ाइन बना रही हूँ। तो सेम इसी तरह से आपको बनाना है। तो दूसरी बार ये बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन बन जा रही है और बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में। ये देखिए, तो पहली बार में थोड़ा सा दिक्कत आती है और जब दूसरी बार बनाओगे तो बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। ये देखिए, और पिछली बार से ये जल्दी भी बन गया है और उससे अच्छा भी बना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा मोदक बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरह से हमने दो मोदक बनाकर रेडी कर लिया है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपके पास टूथपिक भी नहीं है तो अब आप इस डिज़ाइन को कैसे बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस तरह से मोदक बना लेना है। और यहाँ पर हमने एक चम्मच लिया है। तो चम्मच तो सभी घर में रहता है, तो आप इस तरह से चम्मच से इसे बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा बन जाता है। ये देखिए, टूथपिक से भी अच्छा बन जाएगा इस चम्मच से। तो हल्का हल्का सा हम ऐसे दबाते जाएंगे और चारों साइड इसकी डिज़ाइन अपने आप ही बनती जाती है। ये देखिए, चम्मच से इसकी डिज़ाइन और भी अच्छी लग रही है देखने में और जल्दी भी बन गया है हमारा मोदक। तो इसी तरह से आप सारे मोदक बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अगर आप चाहो तो इसके अंदर स्टफिंग मतलब नहीं, अगर आपको नहीं भरना है तो भी आप इस मोदक को बना सकते हो। मैं लास्ट में आपको एक मोदक बनाकर दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर हमने ये लास्ट वाला मोदक लिया है, इसे ऐसे राउंड शेप देना है और फिर इसे मोदक का शेप दे देना है। ये देखिए, इसमें हमने कोई स्टफिंग नहीं किया है और यहाँ पर मोदक बन गया है। तो अब हम इसमें डिज़ाइन बना देंगे। ये देखिए, इस तरह फटाफट से आपको डिज़ाइन बना लेना है। देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और खाने में तो इससे भी ज़्यादा टेस्टी, मतलब जितना अच्छा देखने में लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट यह खाने में लगता है। तो इस तरह से अगर आप घर पर मोदक बनाकर गणपति बप्पा को भोग लगाओगे तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। घर का बना हुआ मोदक बिल्कुल शुद्ध रहता है। तो अगर हमारा ये मोदक बनाने का तरीका आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैं एक मोदक को आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। बिल्कुल जो खोए वाला टेस्ट आता है बिल्कुल वही टेस्ट इस मोदक में आता है। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और बहुत ही जल्दी ये बनकर तैयार भी हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। 10 से 15 मिनट में आप इस मोदक को बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है ये। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।